हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल इन इस वीडियो विल स्टार्ट मैंगनेटिक्स तो मैंगनेटो स्टैटिक्स के बारे में जानने से पहले हम यह जानना होगा कि मैंगनेट आया कहां से तो आदी मानब जो माइनिंग करते थे कुछ मतलब मेटल्स के लिए तो उनको एक खास तरीका का पत्थर मिला जिस पत्थर की मदद से उन्होंने देखा कि उसका कुछ खास प्रपार्टिस है जैसे कि वो कुछ उनके 2000 व खास को लुए के 1000 का एक अटरक करता है। घर कुछ पार्ट इक दुस्रे को एक दुस्थर को एक अटरक नहीं ही गता है तो ऐसे ही था और यह जो मैगनेट्ष थे ना यह थे हो कि मैंनिंग करते वक्त मिले थे और इन मैगनेट्ष के के लिए तो एक magnetic field होता है तो यह जो magnetic field होता है तो इस magnetic field में किसी भी एक unit north pole के isolated unit north pole का motion क्या होगा इसका जो concept था वो एक electric field में एक unit positive charge के motion का similar करके बनाया गया था तो देखें electric field में एक charge particle के उपर force क्या होता है 1 by 4 by epsilon not q1 q2 by r square तो ऐसे ही अगर हम सोच ले कि magnetic field में एक unit isolated north pole है तो फिर उसके उपर जो magnetic field जो force देखाबो होगा fm mu0 q4 by qm2 by r square जहां पर q mu0 है medium का magnetic permeability और जो एक unit north pole ऐसे तो impossible है पर फिर भी ऐसा एक concept था पर unit north pole होता नहीं है यह हम इस law के मदद से proof करेंगे तो यह तो था old concept पर जैसे जैसे civilization और भी आगे गया इंसानों का और भी शक्तिशाली magnet का जरूरत परने लगा तो तब आया electromagnet का concept तो electromagnetism आया MPR के एक experiment से MPR ने क्या किया था एक wire लिया था और उसके अंदर से current flow किया था और current flow और उसके उपर एक magnet को ऐसे रख दिया था उपर था north pole ऐसे south pole था उन्होंने क्या देखा कि जब current flow हो रहा है तो north pole का deflection हो रहा है तो उन्होंने ऐसा एक law दिया था हमें कि अगर कोई बंदा एक current carrying wire के उपर से अपने दोनों हाथ पहला के swim करे तो उसका डाइनी हाथ जिस तरफ होगा magnet का north pole उसी तरफ deflection होगा समझे तो इस law के मदद से हम जान सकते है कि north pole किस तरफ deflection होगा तो अब हम चलिए जानते है अगर एक current carrying wire में से current flow होगा तो फिर magnetic field का direction क्या होगा उसे जानने के लिए हमने एक board लिया और board के अंदर से wire घुसार दिया और board के उपर हमने कुछ iron के मतलब क्या बोलू particles ऐसे spray कर दिये तो क्या देख सकते है कि अगर हम इसके अंदर से current flow करेंगे तो फिर हम देखेंगे कि यह जो iron के particles है वो एक circular way में arranged हो जाएंगे और यह circular जो path है यही magnetic field का direction indicate करता है तो चलिए अब हम दो rules परेंगे जिसके मतलब से हम जान पाएंगे कि magnetic field किस direction में होगा तो पहला rule है thumb rule right thumb rule तो इस rule में क्या बोला जाता है कि आपका जिस direction में current flow हो रहा है अगर आप उस direction में अपना thumb को रखे और इन चार उंगलियों से wire को ऐसे पकरने की कोशिश करेंगे तो इन चार उंगलियों की तरफ ही magnetic field होगा समझे और दूसरा rule है हमारा corkscrew rule इस rule में क् कि आप जिस direction में current flow हो रहा है उस direction में अगर आप डाइन ही पाक के मतलब right truth screw को rotate करेंगे तो rotation का direction ही होगा magnetic field का direction तो समझे तो अब हम देखते हैं कि अगर किसी current carrying wire में current flow होता है तो उसके पास के किसी point में magnetic field का value कितना होगा उसको determine कैसे करेंगे तो उसको determine करने के लिए हमको एक law है bioserver law है यह तो यह इस law के मदश्यम determine कर सकता है तो इस एह पर देखिए current carrying wire है उसका एक small length element है dl तो इस length element से arch distance में एक point भी है तो हम इस point में magnetic field calculate करना चाहते है तो देखिए bioserver law क्या कहता है magnetic field इसमें जो होगा dl यह elementary length के लिए वो dl के proportional होगा इस wire में से जो current जा रहा है उसके proportional होगा फिर यह जो angle है यह adjoining line और current flow की direction के साथ जो angle है उसके sign के proportional होगा और इस direction के square के opposite के साथ proportional होगा मतलब r to the 1 minus 2 के proportional होगा तो हम इससे क्या लिख सकते है del b is proportional to ideal sin theta by r square तो db equals to k ideal sin theta by r square तो k constant है हमारा ठीक है इस k का value हम calculate कर सकते है कि k का value आता है mu 0 by 4π mu 0 है permeability of air और 0 medium तो आप देख सकते है तो यह पर हम लिख सकते है db equals to mu 0 by 4π ideal sin theta by r square ठीक है तो आप देख सकते है dl को हम ऐसे लिख सकते है dl cross r cap equals to dl mod dl mod r cap sin theta तो mod r cap unit vector है तो r cap unit vector होने के बादा c1 हो जाएगा तो यह dl sin theta है तो हम dl sin theta को ऐसे भी लिख सकते है और फिर अगर हम अगर r cap को ऐसे लिखेंगे r cap equals to r vector by mod r तो फिर यह ऐसा कुछ हो जाएगा dl cross r by r cube तो हम total magnetic field होगा integration करेंगे तो हमें मिल जाएगा ठीक है तो अब हम देखेंगे mu0 का value mu0 का value है वो होता है 4 pi into 10 to the power minus 7 henry meter inverse यह henry meter inverse कहां से है हम अभी बताएंगे पहले हम इसकी unit देख लेते है तो पैर सबार लोस से हम देख सकते है कि इसका mu0 equals to 4 pi r square del b by ideal sin theta तो अगर हम सभी चीज़े का unit है पर बिठाएंगे तो पहले मैं बता दू जो magnetic field vector है उसका unit है waver per meter square तो अगर सारे unit हम calculate करेंगे तो हमें आएगा waver ampere inverse meter inverse तो waver ampere inverse को हम बोलता है henry यह henry कहां से आया यह असल में एक solenoid का self inductance से आता है यह देखिए अगर यह solenoid होता है और उसका self inductance L होता है तो फिर magnetic plus का unit होता है waver और current का unit होता है ampere to waver ampere inverse इसको हम henry बोलता है ठीक है तो इस वीडियो में हमने magnetostat के कुछ basic चीज़ से ओ एक बात और एक चीज़ है magnetic intensity magnetic intensity क्या है magnetic field vector और zero medium का और उस medium का permeability का ratio होता है magnetic intensity तो magnetic intensity का unit क्या होगा बी का unit हो वेबर वेबर पर मीटर स्क्वेर और म्यू का unit है waver ampere inverse meter inverse तो फेर हमें क्या मिल जाएगा यहापर ampere meter inverse यह है हमारा magnetic intensity का unit तो इस वीडियो में हमने magnetostat के basic चीज़ के बारे में बाताया next वीडियो में हम बताएं के biosaber law के कुछ biosaber law के applications के बारे में तो ठीक है तो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में इस वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर दीजेगा लाइक और शेयर कर दीजेगा थैंक्स फॉर वाचिंग